इंडियन फिलोसफी का एक बड़ा इंट्रस्टिंग टॉपिक द्वैट अद्वैट वार निम्ब का चाहर इसके फाउंडर्ट है बिसिकली अगर हम देखें तो विदान्त फिलोसफी एक इतना बड़ा सेक्शन है जिसको समराइज करना आपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज हो जाता है बट इसको आप इस तरीके समझ सकते हैं एक छोटा सा एक पैटर्न समझाने के कुशिश करता हूं हम आपको इसक्रीम से देखेगा पूरी वेदान्त फिलोसफी में देखेगा पूरी वेदान्त फिलोसफी के अंदर आप अगर मैं सारे फिलोसफर्स को एक साथ ले लेता हूं तो आप उन्हों केटेग्राइज कर सकते हैं और मैंने ये जो विभाजन किया है ये दो भागों में किया है पहला पार्ट इसमें मैं लेता हूं केवल शंकराचारे को सेकिंड पार्ट शंकराचारे के अलावा जितने भी फिलोसफर हैं चाहे वो रामानुप हो चाहे वो माध्न हो चाहे वो निंबक हो चाहे वो वल्लब हो चाहे वो चैतन्य हो जितने भी और philosophers बचते हैं वो second part ना करते हैं उसका reason है क्यों शंकराचारे बात करते हैं absolute के शंकराचारे बात करते हैं idol के शंकराचारे बात करते हैं logical vedic philosophy के जहाँ पर spirituality का level अलग है जहाँ पर concept अलग है जहाँ बात हो रही है pure vedic knowledge के वहाँ पर कोई mix up नहीं है और एक reason भी है कि शंकराचारे के बाद के philosophers जो है वो शंकराचारे से देरे देरे दूर होना शुरू हो गए जब शंकराचारे कहते हैं अहम ब्रह्मास्मे और ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या तो वहाँ पर वो ब्रह्म की supremacy को define करता है कितनी superior है ब्रह्म ब्रह्म सबसे महान है वही सत्य है बागी सब मिथ्या है तो यह एक dedication है इससे वड़ा dedication आज तक नहीं देखा गया अब दिक्कत यह है कि ब्रह्म क्या या ब्रह्म कौन या ब्रह्म कैसा यहाँ पर confusion है आप ब्रह्म को शब्द तो आपने लिए दिया नाम तो आपने लिए दिया ब्रह्म लेकिन ब्रह्म मतलब क्या और इसे बड़ी interesting बात क्या हुई कि जो अंग्रे जी के पुस्तक है जिनों ने लिखी उन्होंने इसके आगे एक ए और लगा दिया ब्रह्म के आगे ए और लगा दिया तो यह ब्रह्मा हो गया कुछ लोग तो भी चारे यह समस्ते हैं कि शंकराचारे केवल ब्रह्मा को मान देते ब्रह्मा विष्णु महेश में से केवल ब्रह्मा को मान देते यह बड़ी विडबना हुई दुरुभाग्य हुआ हमारा ऐसा नहीं है ब्रह्म को माना गया है ब्रह्म में वहां उनका तात्परिता शंक्राचाहजेकार के यह इश्वर जो है उसमें भी कहीना कही कुछ कमी है इश्वर के अदर माया पाई जाती है इश्वर अगर एक personality का positive perspective है तो माया उसका negative perspective है यह इश्वर और माया एक साथ काम करते हैं तो ब्रह्म कहा है ब्रह्म वो है जो इन दोनों को बना रहा है ब्रह्म इन्हें पैदा कर रहा है अब कुछ लोगों ने कहा कि जब ब्रह्म इन् बड़ा ही अजीव गरीब एक्जामपल है, मैं समझने कोशिश कीज़ेगा, एक हलवाई, अगर मैदा की या बेसन की बरफी बना रहा है, तो हलवाई भी बेसन होगा, ये तो नहीं हो सकता, वो creator है, हलवाई creator है, वो create कर रहा है, वो मैदा बनाता है, वो बेसन की हलवा बना रहा है, मैदा की मिठाईया बना रहा है, whatever, वो सब कुछ का रहा है, लेकिन वो वो नहीं है, वो creator है, उसी तरीके से, ब्रह्म में माया नहीं है, ब्रह्म ने उसका निर्माड की आता है, तो ये ब्रह्म था, शंकराचारी की फिलास्फिय थोड़ी सी, अलग point of view से देखी जाती है, और विडंबना या दुरुभाग्य ये रहा, कि शंकराचारी के उपर ज़्यादा काम नहीं किया गया, इनफेक्ट कुछ जगे पे तो शंकराचारी को नहीं पढ़ा जाता है, रामानुजाचारी से कहाने शुरू की जाती है, और रामानुजाचारी को वेदान फिलास्फिय के पॉड़ी पढ़ा जाता है, और इसी स्रीज में आपके जो आदकी फिलास्फिय हैं, वो है निमबार्त का चार्य है, ठीक है, जिन्हें आज हमें देखना है, श्कीन पर दिख रहा होगा आपको, फोड़ा सब्सक्राइब देखना हैं, ठीक है, द्वैत अद्वैत, शब्द से ही मालूम पढ़ रहा होगा यहां पर, ता मीनिक क्या है, द्वैत प्लस अद्वैत, मतलब अद्वैत जो शंकर का सिद्धान्त है, शंकराचारे का सिद्धान्त है, जो जगत है, जो ब्रहम है, वो अलग-अलग नहीं है, अहम ब्रहमास में, जगत के हर कण के अंदर ब्रहम चिपा है, अंदर कण चिपा है, आप समुंदर में जाकर अगर पानी की तलाश करें, तो ये वेवकूफी होगी समुंदर पानी ही पानी है आप पानी के बीच में है आपके शरीर में भी पानी है आपके अंदर भी पानी है आपके बाहर भी पानी है पानी ही पानी है इसी तरीके से जगत ब्रह्म से अलग नहीं है अंदर भी ब्रह्म है बाहर भी ब्रह्म है, ब्रह्म ही ब्रह्म है चारों तरफ, ये शंकर का सिध्धान था, लेकिन रामानुज का विसिस्ट अद्वैतवाद का एक और सिध्धान था, जगत ब्रह्म से अलग है, लेकिन दोनों का ये अलब होना ही, उसकी यूनीकनेस है, उसकी विसिस्ट था है, और यह कहला है विशिस्ट अद्वयत बाद। पिर अगर आप माधव को देखेंगे तो उन्होंने कहा complete dualistic दोनों अलग हैं, दोनों में कोई relation ही नहीं हैं। अब निम्बकाचारे इस पूरी debate को खतम करने के तरफ बढ़ रहे हैं और निम्बकाचारे कहते हैं कि सब सही हैं, चंकर भी सही है, रामानुज भी सही है, माधव भी सही है, निम्बार्क ने कहा कि ब्रह्म से संसार की जो भिन्यता है और अभिन्यता है दोनों ही एक जैसी पर एक point of view से जब आप कहते हैं संसार ब्रह्म से अलग है एक point of view पर आप कहते हैं संसार ब्रह्म से अलग नहीं है तो निम्बकाचारे कहते हैं दोनों सही है यह दोनों सही है इसका मतलब क्या हो सकता है दोनों सही कैसे हो सकता है निम्पका चारे कहते हैं बिल्खुल दोनों नित्य सत्य है इसको आप इस तरीके से समझने की कोशिश कीजिए सूरज एक इंडिविज्वल अब्जेक्ट हो गया सूरज का प्रकाश एक अलग अब्चेक्ट हो गया दोनों अलग अलग लेकिन यार सच में दोनों अलग है एक तरह से देखा जाए तो दोनों अलग है लेकिन एक तरीके से देखा जाए तो दोनों अलग नहीं है आप आम का पेड देखते है और उस पेड़ के उपर आम का फ्रूट जो है फल जो है वो लगता है क्या आम का पेड़ और आम दोनों एक ही है आप में एक तरह से देखा जाए तो अलग है लेकिन एक तरीके से देखा जाए तो बिलकुल एक है हम आम के पेड़ की लकड़ी नहीं खा सकते लेकिन उसी लकड़ी से जब आम का फल बनता है तो हम फल खाते हैं हम फल खाते हैं तो एक नजरिये से दोनों अलग हैं एक नजरिये से दोनों ध्वैत हैं दोनों अलग हैं येवल आवस्थाएं अलग-अलग हो रही है पर निम्बार्क ने जो वैदिक फिलास्फिर में डिबेट चल रही थे उसे खतम करने की पुशिश्चे ये पैचारे कहते हैं ब्रह्म इस संसार का कारण है ब्रह्म कॉज है संसार उसका वर्क है उसका परिणाम है उसका रिजल्ट है जिसकी आम का पेड जो है वो ब्रह्म है और फल जो निकल कर आ रहा है वहां से वो संसार है एक नजरीय से देखा जाए तो ब्रह्म और संसार दोनों में कोई समानता नहीं दिखाई गेजी आम का पत्ता भी मीठा नहीं होता उसके जड़े भी मीठी नहीं होती तो मीठा फल कहों के आया लेकिन मुझे ये भी पता है ये आम का मीठा फल आम पर ही लग सकता है क्योंकि दोनों एक है तो निम्बक अचार कहते हैं कि दोनों के अंदर ब्रह्म कारण है, संसार परिणाम है और यह संबंद हमेशा बना रहें साथे हैं एक नजरीय से कारण और परिणाम, वर्क और कॉस जो हैं अलग-अलग हैं लेकिन एक पॉइंट आउफ यू से दोनों अलग नहीं हैं अगर आप डीप पे जाएंगे तो दोनों शायद अलग नहीं हैं, ब्रह्म जो है वो अद्वैत है, ब्रह्म अद्वैत है, क्योंकि ब्रह्म एक है, सब भी के अंदर पाया जाता है, और संसार यह डुवलिस्टिक है, यहाँ द्वैत पाया जाता है तो एक नजर ये से, एक छोर पर अगर मैं खड़ाओ कर देखू, तो मुझे अद्वैत ब्रह्म दिखाई देगा, लेकिन अगर मैं ब्रह्म के साथ खड़ाओ कर संसार को देखू, तो मुझे द्वैत दिखाई देगा, ये निम्बकाचारी के फिलास्फिय को इस फिलास्फि के पूर्व और डुलोमी और आश्वरत थे भेद अभेदवादी थे और केवल यही नहीं इनके रहाँ बहुत सारे फिलोसफर्स ऐसे हुए है इनफेक्ट अगर आप देखें तो कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि ये जो फिलोसफी है ये शायद सबसे पुरानी फिलोसफी और इसी के रेफ्रेंस से बाके फिलोसफी खड़ी है पुछ फिलोसफर्स का कहना है कि शंकर से भी पहले ये फिलोसफी थी पुछ का कहना है कि शंकर ने इसी को फॉलो करते हुए अद्वैत को फॉलो किया अब ये किवदंतियां हैं कहानियां हैं या जो भी है पर ऐसा मान जाता है कि द्वैत अद्वैत वार कोई नई फिलासफी नहीं ही यह बहुत पुरानी फिलासफी ते एक डाइग्राम देखने कोशिश कीजिएगा इस फिलासफी में तीन एलिमेंट्स माने जाते हैं तीन तत्व माने जाते हैं ईश्वर चित और अचित तीन अलग अलग तत्व इसमें पाई जाते हैं ईश्वर इश्वर कौन है इश्वर क्रियेटर है इसके अंदर एक पावर शक्ति एनर्जी पाई जाती है जिससे यह अलग अलग अब्जेक्ट्स क्रियेट करता रहता है यह सरजनात्तम है सबको पैदा करता है चित और अचित कही ना कही इसी का creation है लेकिन ये इसका product नहीं है ये इसकी energy है चित और अचित जो है इश्वर का कोई मैं कहूं कि तत्व नहीं है अन्शी नहीं है भाग नहीं है ये इसकी उर्जा है ये इसकी शक्ती है ये इसकी power है कित्त के अंदर आप जीव को पढ़ेंगे, जो ग्याता है, जो नॉनेज करता है, जो कर्म करता है, जो अक्टिविटी करता है, और जो भोगता है, जो कंज्यूमर भी है, वो जीव है, जिसको आप आत्मा भी कहते हैं, जड को भी तीन तरीके से डिफाइन किया गया है, प्राक्रत, एप्राक्रत और काल, काल मतलब हो कि आपका ठाइम, इश्वर सगुन है, गुनों से भरा हुआ है, उसमें कोई तरह का दोश नहीं है, हर चीज के अंदर, बाहर जो दिखाई देता है, जो नहीं दिखाई देता ह वो सबकुछ इश्वर है, क्या जीव को इश्वर का ग्यान होगा, क्या जीव इश्वर के प्रति समर्पित हो सकता है, तो यह कहते हैं हाँ, इसके लिए इस स्पेसिफिक वर्ड का यूज किया गया है, प्रपत्ति, प्रपत्ति, इश्वर के प्रति आपका पूर्ण डेडिकेशन और ऐसा करने के लिए आप 5-6 तरीके से इस चीज को फालो कर सकते हैं सबसे पहले अनुकूल संकल्प लीजिए आप एक विल पावर को मजबूत कीजिए और एक संकल्प पहले लीजिए कि मुझे UPSC क्रेक करना है माले जिए ईश्वर आपका UPSC हो गया या UPSC आपका ईश्वर हो गया अब UPSC के प्रति समर पर डेडिकेशन की इस तरीके से किया जाए सबसे पहरे अपना मोटिव के लिए जाए अनुकूल संकल्प तो अनुकूल्यस्य संकल्प ख़र कि मुझे UPSC क्रेक करना है या अनुकूल संकल्प हो गया अपकर, प्रतिकूल्यस वर्जनम जो प्रतिकूल है उसकी वर्जना कर दीजे उसे हटा दीजे साइड में। जो परिस्तितियां, जो विचार, जो आपस का माहौल, अगर आपके अनुकुल नहीं है, आपके favor में नहीं है, प्रतिकूल है आपके, अगेंस्ट है आपके, उसे side में करतीके, चलिए होगे, side होगे, आपके यार, दोस्त, आपकी habit, आपका culture, आपका परिवार, जो भी आपक जो भी आपको कहता है आगे मत बढ़ो तो उनको साइड लाइन करने का मतलब यह निए घर छोड़ के भात लाओ साइड लाइन करने का मतलब है उनकी बातों को दिल पर मत लगाओ क्योंकि अपना संकल्प फिक्स है UPSC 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 जो कुछ भी आपके पास हो उसकी रक्षा करो और उसकी रक्षा करने का विश्वास आपके पास होना चाहिए कि मैंने आज तीन सब्जेक्ट पढ़ लिये तो ये तीन सब्जेक्ट चो मैंने पढ़ लिये अब मैं ये भूलूंगा नहीं ये उसकी रक्षा हो गई और मुझे विश्वास है कि मैं ऐसा कर सकता हूँ रक्षिश्यतिती विश्वास है रक्षा करने का विश्वास ये अब thoughts ये अब syllabus मैं भूलूँगा नहीं और जब आप ऐसा कर जाएंगे तो आप गौप्तत्व का वरण करेंगे आप कहीं न कहीं सीमित होना शुरू हो जाएंगे आप देखेंगे आपका circle बहुत अब देखेंगे अब आप फाल्तू किताबे नहीं पढ़ते हैं फाल्तू मतलब पहले starting है बच्चा क्या करता है अपनी table पर बहुत sorry किताबों का धेर लगा लेता है लेकिन जैसे जैसे उसके अंदर एक maturity आती है वो limited books पढ़ता है YouTube पे भी आता है तो एक fix उसको पता है कौन सा channel देखना है that's it उसके बाद क्या होगा exam पास आने वाला है आत्म निक्षे पहर खुद को न्योचावर कर दीजिए UPSC के उपर स्वैम को ईश्वर पर न्योचावर कर दीजिए और जैसे ही आप ये कर देंगे आपका काम हो जाएगा निरी हिता का बूध हो जाएगा कि ईश्वर ही सब कुछ है It means result आ गया मिठाईयां बांठी ही ठीक है तो ये प्रपत्ति dedication के इस तरीके से किया जाता है ईश्वर के प्रति समरपन के इस तरीके से किया जाता है उसके 6 steps है जो भी हमेशा कभी भी आपको कोई अचीव करनी हो तो ध्यान रखेगा बिना समरपन के आप अचीव नहीं कर सकते चाहे लक्षे छोटा हो चाहे लक्षे बड़ा हो लेकिन समरपन जरूरी है यह है philosophy भी भक्ती मार्ग को dedicated है सगुण और निर्गुण दोनों प्रकार की भक्ती की परंपरा यहाँ पर रही है लेकिन फिर भी सगुण भक्ती को ज्यादा यहाँ पर फॉलो किया गया है यह राधा कृष्ण के फॉलोवर माने जाते हैं और कहा जाता है कि निंबकाचार जितो राधा कृष्ण की भक्ती में ही लीन थे ब्रंदावन बंगाल के अंदर इस फिलोसफी का ज्यादा परचार हुआ बाद में इसी के अंदर से अलग-लग ब्रांचेज निकलना शुरू ही वल्लब संपरदाय शकी संपरदाय और बहुत सारे अलग-लग-लग-लग सेक्शन्स यहां से आए और उन्होंने इस फिलोस्टी को और आके बढ़ाया सगुण और निर्गुण में ध्यान रखिएगा कुछ लोग कहते हैं सगुण मतलब होता है गुणों के साथ और निर्गुन मतलब होता है गुणों के बिना, नहीं, निर्गुन एक absolute term है, निर्गुन का मतलब होता है आपके पार सब कुछ है, लेकिन अब आपको desire कुछ भी नहीं, आपके कोई इच्छा नहीं, आपके बाहर घर के बाहर एक Mercedes है, एक Audi है, एक BMW है, लेकिन आपका मन नही करता है है कि हो सकता है कि आप बीमार हैं लेकिन निर्गुन अवस्ता का मतलब है जब आपके पास सारे गुन हैं लेकिन आपके अंदर destruction नहीं है इक्षा नहीं है किसी किसी बी तरह कि आपके अंदर अब चाहत नहीं बची यह निर्गुण की अवस्था है, absolute अवस्था है, सगुण की अवस्था, गुण अभी भी है आपके अंदर लेकिन वो active condition है, गाड़ी चाहिए, Mercedes, BMW, नहीं, मैं जगुवार लेकिया हूँगा, मुझे जगुवार में पूमना है, आपके पास गुण है, और यूज करना, या निर्गुण को follow करना, अपने आप में सबसे typical है, जब शंकर कहते हैं, ब्रह्म सत्यम जगत लिध्या, या अहम ब्रह्म हासमी, तो वहां ब्रह्म कैसा है, तो गो निर्गुण जैसा होगा, हालांकि वेदान फिलास्फी में सगुण निर्गुण साथ साथ चलते हैं, जैसे कि अभी आपने देखा निम्बकाचारे भी कहते हैं, कि सगुण और निर्गुण हम दोनों भक्ती को मानेंगे, क्योंकि ईश्वर सगुण और निर्गुण दोनों हैं, तेकि फिर भी सगुण का रास्ता थोड़ा सा आसान हमें लगता है, तेक है, आके न